नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। कांग्रेस ने अरविंद केजरीवाल को बड़ा झटका दिया है, अध्यादेश के खिलाफ समर्थन देने से साफ इनकार कर दिया है। दरअसल अरविंद केजरीवाल ने एक ट्वीट करके राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे से मुलाकात करने के लिए समय मांगा था, जिसको लेकर आज मल्लिकार्जुन के आवास पे एक अहम बैठक हुई। कांग्रेस के कई बड़े-बड़े नेता इस बैठक में शामिल हुए और बैठक के बाद ये फैसला लिया गया कि कांग्रेस पार्टी अरविंद केजरीवाल को समर्थन नहीं करेगी। तो ये बड़ा झटका है अरविंद केजरीवाल के लिए। बड़ी जानकारी के साथ मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. कितना बड़ा झटका अरविंद केजरीवाल के लिए?
देखिए, पार्लियामेंट के उद्घाटन का विरोध हो गया, मामला खत्म हो गया। सारी विपक्षी एकताओं ने अपना परिचय दिया कि हम लोग एक साथ हैं। एक दिन बीता नहीं और आज अरविंद केजरीवाल को ऐसा झटका लगा है कि उसकी तमाम जो कोशिशें थी कि किसी तरीके से जो ऑर्डिनेंस केंद्र सरकार लेकर के आई है उसको निरस्त किया जाए, तो कांग्रेस पार्टी अगर साथ में नहीं है, कांग्रेस पार्टी अगर इस अध्यादेश के, इस ऑर्डिनेंस के खिलाफ वोटिंग नहीं करती है तो कोई चांस नहीं है। देखिए, अगर कांग्रेस पार्टी साथ में भी होती तो भी इसकी कोई चांस नहीं थी, क्योंकि जिस हिसाब से पटनायक साहब, रेड्डी, इन लोगों ने समर्थन दिया पार्लियामेंट के मसले के ऊपर और जिस तरीके से most of the controversial issues के ऊपर ये साथ देते आ रहे हैं, उससे तो बिल्कुल साफ था कि ये अध्यादेश वैसे भी पास होता, लेकिन फिर भी केजरीवाल अलग किस्म की राजनीति में जुटे हुए थे कि तमाम लोगों को इकट्ठा कर लेंगे, सब कुछ कर लेंगे, लेकिन कांग्रेस पार्टी ने आज गच्चा दे दिया। गच्चा दो तरीके से, वैसे केजरीवाल को पहले ही समझ में आ जाना चाहिए था। इन्होंने शरद पवार के साथ मीटिंग करते हुए कहा कि मैं कल जाकर के मुलाकात करूंगा। अगले दिन इसने कहा कि हमने खड़गे साहब को कहा है कि राहुल गांधी और आपके साथ जो है हम मुलाकात करेंगे। राहुल गांधी तो चले गए, वो अमेरिका चले गए, मुलाकात तक नहीं की, समय भी नहीं दिया और ये कहा कि इसको किस तरीके से आप अमली जामा पहनाते हो कि अगर आप कांग्रेस पार्टी ये कह रही है कि हम केजरीवाल के साथ नहीं है तो उसका कोई लॉजिक होना चाहिए, उसके लिए कोई आपके साथ जो है कोई दलील आपको क्रिएट करना होगा। तो खड़गे साहब ने बुलाई मीटिंग। मीटिंग में कई राउंड हो रही है। आज जो मीटिंग थी उस मीटिंग में पंजाब कांग्रेस से लोग आए हुए थे, एक दिन पहले दिल्ली के यूनिट के साथ मुलाकात हुई, उसमें क्या हुआ, उसमें अजय माकन जो है उन्होंने कमान संभाली। बाकायदा वो प्रेजेंटेशन लेकर के आए थे कि किस तरीके से ये आदमी कांग्रेस पार्टी को खत्म करने पे तुला हुआ है। उनसे कहा गया भाई दिल्ली में क्या करना चाहिए, उन्होंने कहा कि दिल्ली में हमने ये आफत मोली है, अगर हम लोगों ने केजरीवाल को पहले इलेक्शन के बाद जब उसे बहुमत नहीं मिली थी, अगर उस वक्त उसको हम समर्थन नहीं दिए होते, चीफ मिनिस्टर नहीं बनाए होते, तो कांग्रेस पार्टी आज दिल्ली में सरकार बना करके बैठी हुई होती। लेकिन आपने तो एक कुल्हाड़ी मार लिया। माकन साहब ने जो प्रेजेंटेशन दिया उसमें थ्योरेटिकल लेवल पे भी उन्होंने बातचीत की। उन्होंने कहा कि अगर हम इस अध्यादेश का विरोध करते हैं तो ये जो संविधान में जो व्यवस्था बनाई गई है, जिसपे इस पे पूरा डिबेट हुआ था, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में यह साफ-साफ कहा था कि यहां पे कोई दूसरी सरकार नहीं होनी चाहिए। दुनिया के किसी भी फेडरल डेमोक्रेसी में जो राजधानी है वहां कोई लोकल गवर्नमेंट नहीं होता। और ये बात जवाहरलाल नेहरू ने भी माना, ये बात अंबेडकर साहब ने भी, लाल बहादुर शास्त्री ने भी, ये बाकायदा उसके हिस्टोरिकल और टेक्निकल कॉन्टेक्स्ट को अजय माकन ने खड़गे के सामने सारी बातें रखी और उसके बाद कई सारे वीडियोस जो है उन्होंने दिए। उन्होंने बताया कि किस तरीके से ये व्यक्ति राजीव गांधी से भारत रत्न छीन लिया जाए, अपनी बहुमत की वजह से हम इसने जो है असेंबली में पास कराया था, तो ऐसे व्यक्ति के साथ क्यों खड़े हो सकते हैं। इसने कहा कि SoniaGandhi को तत्काल गिरफ्तार करो, मालूम चल जाएगा कि अगस्टा वेस्टलैंड में किसने पैसे खाए हैं। ये SoniaGandhi की गिरफ्तारी की बात करता है। ये एक और वीडियो दिखाया गया जिसमें एक पत्रकार केजरीवाल से पूछ रहा है कि कांग्रेस, आप जहां जाते हैं कांग्रेस पार्टी को कमजोर कर रहे हैं, तो उसने rahul Gandhi का मजाक उड़ाया, ये कहा कि rahul Gandhi के रहते हुए हमें क्या जरूरत है, rahul Gandhi अकेले काफी है कांग्रेस पार्टी को कमजोर करने के लिए। तो ये हमारे बड़े-बड़े नेताओं के ऊपर ये मजाक करता है, सबको भ्रष्ट बताता है और तमाम तरह के जो आरोप, अनर्गल आरोप इन्होंने शीला दीक्षित के ऊपर लगाए, जिसका आज तक इसने कोई सबूत नहीं दिया, तो ऐसे व्यक्ति को तो हम समर्थन नहीं दे सकते। बाकी फैसला rahul Gandhi और खड़गे साहब करें।
तो क्या जिस तरह से विरोध देखने को मिला, अजय माकन ने भी आवाज उठाई, शीला दीक्षित के बेटे संदीप दीक्षित ने भी लंबा चौड़ा ट्वीट किया, बयानबाजी भी की कि नहीं अरविंद केजरीवाल बहुत बड़े भ्रष्टाचार इंसान है, तो क्या इन विरोध को देखते हुए, जिस तरह से Punjab कांग्रेस में विरोध हुआ, इस विरोध को देखते हुए मल्लिकार्जुन खड़गे ने यह अहम फैसला लिया है?
देखिए, Punjab की जो टीम आज आई, उन्होंने साफ साफ कहा कि इसके साथ तो गठबंधन में जा ही नहीं सकते, अगर गठबंधन में जाना है तो फिर Punjab में हम लड़ेंगे किसके खिलाफ? Punjab में फिर हमारा काम क्या है? हम कांग्रेस पार्टी में हैं तो क्यों हैं? बड़े बड़े लीडर्स ने अपनी अपनी बातें वहां पर रख दी और मामला ये खत्म हो गया। अभी और मैं आपको बता दूं, एक डेलीगेशन, एक चिट्ठी, बाकायदा सिग्नेचर कैंपेन गुजरात कांग्रेस की तरफ से भी भेजा गया कि किसी भी कीमत पे केजरीवाल के साथ नहीं जाना है। अगर उसके, उसको अगर आप मजबूत करेंगे तो कांग्रेस पार्टी यहां एक भी सीट नहीं जीत पाएगी। ये Bharatiya Janata Party के लिए एक सबसे बढ़िया चीज हो जाएगा कि गुजरात में ये लोग कभी, क्योंकि ये तो कांग्रेस पार्टी के वोटों को ही काट रहा है। गोवा से भी यही आवाज आई है। तो जहां जहां Aam Aadmi Party है वहां वहां से कांग्रेस पार्टी को ये साफ कर दिया गया है कि इस व्यक्ति के साथ नहीं। दूसरी चीज जो और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, rahul Gandhi के खिलाफ ये खड़ा है, rahul Gandhi को ये चैलेंज कर रहा है, ये खुद प्रधानमंत्री का उम्मीदवार बनना चाहता है। इसने 11 तारीख को, 11 मई को रामलीला मैदान में एक रैली बुलाई है, जिसके लिए वो हर जगह घूम घूम करके नेताओं को वहां पे इकट्ठा करना चाह रहा है, अपने आप को rahul Gandhi से बड़ा नेता बताना चाह रहा है। उसके अलावा एक और घोषणा जो Aam Aadmi Party ने की है कि हम तो 543 सीटों के ऊपर अकेले लड़ेंगे। मतलब आप इसके बावजूद आप Aam Aadmi Party के साथ खड़े होते हैं, क्योंकि Aam Aadmi Party बड़े-बड़े मुद्दों के ऊपर संसद के अंदर कांग्रेस पार्टी के प्रपोजल के खिलाफ इन लोगों ने वोट किया। ये भी अजय माकन लगातार बोलते चले आ रहे हैं, प्रेजेंटेशन में बताया गया कि आर्टिकल 370 में हम लोगों ने विरोध किया, अरविंद केजरीवाल सरकार के साथ थे। हमने जस्टिस दीपक मिश्रा के खिलाफ इंपीचमेंट मोशन हम लेकर के आए, ये उसके खिलाफ खड़े हो गए, वो सरकार के साथ में खड़े हो गए। तो इस तरह के कई सारी चीजें हुई है। केजरीवाल दरअसल अपने पिछले पापों की वजह से फंस गया है। वो फंसा इसलिए है क्योंकि कि ये अपनी राजनीति चमकाने के चक्कर में इसने कांग्रेस को टारगेट किया, कांग्रेस के खिलाफ इस तरह का कैंपेन इसने चलाया कि जिसके लिए अब तो माफी मांगने से भी कोई काम नहीं होने वाला। अब केजरीवाल माफी मांगने को तैयार नहीं, कुछ बोलने को तैयार नहीं, और वो कांग्रेस के ऊपर एक तरीके से ब्लैकमेलिंग करना चाह रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी अगर हमारा साथ नहीं देती है तो वही 11 तारीख को ये कांग्रेस के खिलाफ एजेंडा शुरू कर देंगे कि कांग्रेस के झंडे के तले कोई विपक्षी इकट्ठा नहीं होना चाहिए क्योंकि ये हमारे साथ खड़े नहीं हैं। तो ये कई सारी चीज़ें केजरीवाल के खिलाफ चली गई हैं। केजरीवाल का खेल समाप्त हो गया। ये जो राज्यसभा में आप तेलंगाना में जाकर के मिल लो, आप शरद पवार से मिल लो, उद्धव ठाकरे से मिल लो, आप येचुरी से मिल लो, आप nitishkumar से मिल लो, आप ममता से मिल लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। अगर कांग्रेस नहीं तो केजरीवाल इस अध्यादेश को चुनौती देने की भी पोजीशन में नहीं होंगे, क्योंकि ये मसला अब इनके हाथ से चला गया। कांग्रेस पार्टी अपने सेल्फ इंटरेस्ट में उन्होंने फैसला लिया है, उनको लगता है कि केजरीवाल को समर्थन देना कांग्रेस को नुकसान पहुंचेगा उससे, इसलिए ये फैसला लिया गया है।
धन्यवाद जानकारी के लिए। तो कांग्रेस ने अरविंद केजरीवाल को बड़ा झटका दिया है। अरविंद केजरीवाल की भारी बेइज्जती भी हुई है। एक तरफ अरविंद केजरीवाल घूम घूम कर बड़े-बड़े नेताओं से, विपक्षी पार्टियों से समर्थन मांग रहे हैं। mamtabanerjee ने साथ दे दिया, उद्धव ठाकरे ने साथ दे दिया, शरद पवार ने साथ दे दिया, तो वहीं nitishkumar का भी साथ अरविंद केजरीवाल के साथ है। लेकिन इसी बीच कांग्रेस की तरफ से बड़ा झटका दिया गया है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, Capital TV.